कि ताथ के दो बज़े में पॉबिक सोरी है हो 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 है वर्ट सब गाइज आई होप आप सभी बढ़िया होंगे तो इस वीडियो में इस तरह की बैलिशिटी एडिंग सिकाने वाला हूं तो चलिए वीडियो सुरू करते हैं हम अर्जयित दूस्तों सबसे बहुरे आप फोपन कर लेना है आप नियुट लेना तो मैं मेरे पास जो भीपियन इप chosen कनेक्ट कर लेपाँ में इस कनेक्ट कर लेता हूं तो वीपेन कनेक्ट होने के बदा काथ आपको है और आपको पन करना है और पर न्यूज प्रजेक्ट पर क्लिक करना है यहां पर आपटी के बाद मुझे इसे 916 में बनाना है तो में 916 करनी एक बाद ड़न कर दूँ गा और इसे जूम कर देंगे तो जूम होने के बाद आपको इसे वह ची में नहीं कर लेने के बाद आप आपको यहां पर song को add करना है तो यहां पर audio पर जाना है और sounds पर जाकर आप यहां से files पर जाकर के song add कर सकते हैं पर मुझे video में से song को extract करना है तो मैं extract पर जाओंगा यहां पर इसे जाके मैं extract sound कर लेगी तो यहां पर यह song add हो गया है अब यहां पर आपको song पे key देना है तो song को select करना है and थोड़ा दर select करके beats पे click करके आपको यहां पर key दे सकते हैं जो high beat है जहां पर आपको balance duty को add करना है तो मैं इन मत्हुंप जाहता हूँ beat mark तो यहांपर पहला है आपको आपको आपर यह वर्टिकल लाना है एड़ बीट पर क्लिक करदेना है इस तरह से आप पूरे में कर लेते हैं तो यह पूरे में आपको ला गया है अब आपको इसे done कर देना है done करने के बाद आपको यहां पे end screen देख रहा होगा ending इस पर click करके आपको delete कर देना है अब आपको यहां से spilt करना है इसको थोड़ा इसके आंगे से जहां पर आपको यह beat mark है जहां पर आप देख रहा है यहां पर beat mark है तो आपको थोड़ा इदर आके इसको किले पर किले करके इस बिल्ट कर देना है अब आपको स्वीट पे जाना है नॉर्मल पे जाके इसकी स्वीट को 2.0x कर देना है अब आपको beat पर आना है and beat पर आने के बाद आपको beat पर आ जाना है फिर spilt फिर से कर देना है and speed पर जाके normal पर जाके इसे बिल्कुल 0.1x कर देना है फिर इसको done करना है बहुत simple है आपको थोड़ा beat से पहले आना है ठीक है अगर आपको problem हो रही है beat को तो आप इसे two finger से zoom कर सकते हैं अब आपको problem नहीं होगी तो थोड़ा beat से पहले आना है spilt करना है और यहाँ पर इसकी जो normal पर आके speed पर जाके normal पर जाके इसकी जो यह speed है इसको 2.0x कर देना है आपको यहाँ पर point पर की पर जाना है यहाँ पर आपको एक speed देना है speed पर जाना है normal पर जाके इसे 0.1x कर देना है आप यह 0.1x के जगा 0.5x भी कर सकते हैं फिर से आपको यहाँ पर थोड़ा key से यह key है इससे थोड़ा पहले आना है यहाँ पर speed करना है speed पर जाना है normal पर जाके इसे 2.0x कर देंगी दन ओरनेके बाद पिर कीप पर आना है फिर इससे पिल्ट करना है फिर स्फीड़ पर जाके आपको नॉर्म v audit एकक्स कर देंग ते is दर आपको delete कर देना तो यह पूरा velocity अब इसमें add हो गई है अभी थोड़ा smooth effect नहीं add हुआ है आप देख सकते हैं तो अब थोड़ा smooth add करना पड़ेगा आपको तो इसके लिए थोड़ा इसे zoom कर लेना यहां पर जो आपने यहां से start है आपने यहां से velocity add की है जहां पर जो यह clip है 0.1x की यहां पर आपको इसे ऊपर भी देख सकते हैं 0.1x की clip पर click करना है and speed पर जाके normal पर जाके and make it smoother पर click करके better quality पर click करके आपको इसे done कर देना है अब यह आपकी smooth slow motion apply होगा इस clip पर इसी तरह आपको 0.1x की जितनी clips आपने add की है उन सभी clip पर add कर लेना है जैसे इस clip पर click करके आपको speed पर जाना है normal पर click करके make it smoother पर click करके आपको better quality पर click करना है and done कर देना है तो इस तरह से आप पूरी clips पर जो आपकी 0.1x की clips हैं उन पर इसको add कर लेना है तो इसे मैं add कर लेता हूँ इसी तरह से आपको अपनी सभी के लिए इसमें इसे apply कर लेना है तो यह हमारी last clip है इसमें भी हम इसे apply कर लेते हैं तो पूरा हो चगा है आई हो आपको इतना समझने में कोई problem नहीं आई होगी तो अब आपको इसमें glow effect add करना है तो glow effect add करने के लिए आपको simply starting में आ जाना है और यहाँ पर यह vertical line को इदर लाना है जहाँ पर आपने first clip को अबर किया था जोरी और यहाँ पर आपको effect में जाना है effects में and video effects में जाना है यहाँ पर आपको lens option मिल जाएगा lens okay आपको यहाँ पर जाएंगे तो आपको यहाँ पर age glow का option मिलेगा तो इस effect को आपको add कर लेना है अगर आपका old version है तो उसमें आपको basic में मिलेगा कोई यहां पर मेरे में कोई बेसिक अप्स momento में लेंस पला करा देगा तो आपको इसको एज़ेस्ट करना थो आपको इस किले को लॉंग कर toughest देना है अपनी किलेप के सब्सक्राइज कर देना थो यह हो गया 2.0 x किलेप के ऊपर बिल्ग एज़ेश्ट हो के आपके यहाँ पर click करके इसे copy कर लेना है and आगे वाली जो clip है उस पर इसे adjust कर देना है इसे copy करेंगे and आगे वाली clip पर इसे फिर से add कर देना है तो यहाँ पर भी यह add हो गई फिर से and इस तरह से आपको सभी clips पर इसे add कर लेना है तो मैं इसे सभी किलिप पर एड़ कर लेता हूं और इधान रखना कि इसे बिल्कुल एज़स्ट करना है 2.0 x के किलिप के एसाफ से और 0.1 x किलिप के ऊपर इसे एज़स्ट नहीं करना है जैसे मैं कर रहा हूं उसी तरह आपको सभी पर कर देना है तो गिलो एफेक्ट् अइड हो गया है आई होग आपको ये गिलो एफेक्ट् अइड करना आ गया होका JUST इसमें villar effect add कर सकते हैं तो आपको इसे चोठा कर देना है इतना भी नहीं थोड़ा बढ़ा रखना है एंड वीडियो effect पर जाना है सबसे पहले effects पर जाके फिर video effect पर जाना है एंड यहां पर आपको trending में आ जाना है यहां पर आपको 2 effect मिल जाएंगे diamond तो मैं हेलो बिलर यूज करूंगा तो है लुट रण किया एंड इसे अपनी स्टार्टिंग के लिए इसाफ से एजस्ट करते हैं लॉंग प्रेस करके इसे जिदर आपको गढ़ाना है उदर की तरफ खीचना है तो यह एजस्ट हो गया इसकी एजस्मेंट पर जाना है फिर इंटेंसिटी को इसे हंडेट करते हैं तो अभी आपकी बैलोसिटी एडिटिंग पूरी हो चुकी है अब आप इसे एक्सपोर्ट कर लें आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में